Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में एग्जाम एनालिसिस करेंगे SSC CPO SI exam का। तो 10 नवंबर को, 10 नवंबर को जो आपकी पहली शिफ्ट हुई है उसमें जो भी क्वेश्चंस आज की शिफ्ट में पूछे गए हैं उनको आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। 100% रियल क्वेश्चंस होंगे। जो भी क्वेश्चंस आज की शिफ्ट में आपके बने हैं वही आपको प्रोवाइड कराए गए हैं। हर एक क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में कवर किया जाएगा, जिससे कि बाकी अगर आपकी शिफ्ट में उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन बनता है तो उसके लिए भी आपको मदद मिल सके। और साथ ही साथ जो आपका एसएससी स्टेनो का पेपर होने वाला है और जो आपका एसएससी सीजीएल का एग्जाम होगा उनके लिए भी ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखें, आपके एग्जाम में आपको काफी ज्यादा मदद मिलेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, PM Gati Shakti scheme was launched on. PM Gati Shakti योजना शुरू की गई थी। तो पीएम गति शक्ति स्कीम जो थी ये कब लॉन्च करी गई थी? आपसे इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था 13 अक्टूबर 2021। 13 अक्टूबर 2021 को पीएम गति शक्ति स्कीम को लॉन्च किया गया था। इसका पूरा नाम क्या है? तो PM Gati Shakti national master plan इस स्कीम का पूरा नाम रहेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। और जो योजना और स्कीम रहेंगी उनसे टोटल तीन क्वेश्चन आज की शिफ्ट में आपकी पहली शिफ्ट में पूछे गए हैं। और जो पुरानी शिफ्ट हुई है उसमें भी जो स्कीम्स रहेंगी उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। इसलिए जो टॉपिक रहेगा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। और सेपरेट टॉपिक रिलेटेड वीडियोस के लिए हमारा चैनल है HVS studies 2.0, link description में है, इस चैनल को आप विजिट कर सकते हैं। हर एक टॉपिक की आपको सेपरेट वीडियो इस पे प्रोवाइड कराई जाएंगी, क्योंकि काफी सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जिनसे हर शिफ्ट में क्वेश्चन आपके एसएससी सीपीओ के एग्जाम में बन रहे हैं। तो उन टॉपिक्स को अगर आप तैयार कर लेंगे तो आप इजीली अच्छे मार्क्स जो हैं वो स्कोर कर सकेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, election of president comes under which article of the Indian constitution. राष्ट्रपति का जो चुनाव है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? अगर आपसे यही क्वेश्चन पूछा गया था तो आपका आंसर था आर्टिकल 54। लेकिन किसी स्टूडेंट के द्वारा यह भी कहा गया है कि प्रेसिडेंट अपॉइंटमेंट्स जो होती हैं, जो प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं किसी को, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था। तो अगर इलेक्शन नहीं पूछा गया आपसे, प्रेसिडेंट से रिलेटेड अपॉइंटमेंट नहीं पूछा गया, तो किस चीज किसको अपॉइंट करते हैं, इस तरीके से अगर कोई क्वेश्चन बना है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप कर दें, जिससे बाकी स्टूडेंट्स को पता चल सके कि किस तरीके का, किस टाइप का क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बना है। अब अगर यहाँ पे बात करी जाए कि प्रेसिडेंट से रिलेटेड बात करी गई है, आर्टिकल से रिलेटेड, तो प्रेसिडेंट के जो आर्टिकल्स होते हैं वो होते हैं आपके आर्टिकल 52 से लेके आर्टिकल 62 तक। आर्टिकल्स की कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स की यहाँ पे बात करेंगे हम। तो आर्टिकल 52 में बताया गया है कि there shall be a president of India, Bharat में प्रेसिडेंट होने चाहिए। आर्टिकल 53 में बताया गया है executive power of the union vested in president, जो यूनियन की एग्जीक्यूटिव पावर्स होती हैं वो प्रेसिडेंट के पास भी होती हैं।
आर्टिकल 54 में बताया गया है प्रेसिडेंट के इलेक्शन के बारे में। आर्टिकल 56 में बताया गया है term of office of president, president का जो ऑफिस होता है उसका जो टाइम पीरियड होता है। आर्टिकल 60 में बताया गया है ओथ और एफर्मेशन बाय द प्रेसिडेंट। हो सकता है आपसे ये वाला क्वेश्चन पूछा गया हो, आर्टिकल 60 आपसे पूछा गया हो, अगर अफर्मेशन और ओथ से रिलेटेड कोई क्वेश्चन बना था तो आर्टिकल 60 आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। फिर आपका आर्टिकल 61 जो होता है ये इंपीचमेंट प्रोसेस से रिलेटेड होता है प्रेसिडेंट के, प्रेसिडेंट का हटाने का जो प्रावधान है उससे रिलेटेड आपका आर्टिकल 61 हो जाता है। आर्टिकल 72 जो होता है इसमें पावर बताई गई है प्रेसिडेंट के पास ग्रांट करने की, पार्डन और भी जो चीजें होती हैं सस्पेंड करने की, रेमिट करने की, कोई भी सेंटेंस होता है उसको कम्यूट करने की सर्टेन केसेस में ये पावर होती है प्रेसिडेंट के पास। ये सब आपके आर्टिकल्स हैं प्रेसिडेंट से रिलेटेड। और आर्टिकल इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा है आपके एसएससी सीपीओ एग्जाम के लिए कि हर एक शिफ्ट में 3 से 4 क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछे जा रहे हैं आर्टिकल से रिलेटेड। अभी तक जितनी शिफ्ट हुई है सब में पूछे गए हैं, आज की शिफ्ट में भी 3 क्वेश्चन आपके आर्टिकल से बने हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि करंट अफेयर जो रहेगा आपका जनवरी से लेके अक्टूबर 2020 तक, उसके लिए एक सेपरेट ई बुक को लॉन्च किया गया है। और ये जो ई बुक है ये लास्ट 10 मंथ दो, 2022 के जो लास्ट 10 मंथ है जनवरी से अक्टूबर, उनके सारे करंट अफेयर क्वेश्चंस आपको इसमें मिल जाएंगे। ये सिर्फ आपको 79 रुपीज में प्रोवाइड कराई जा रही है। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी रहने वाली है क्योंकि आपका जो एसएससी स्टेनो का पेपर आ रहा है उसके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। साथ ही साथ जो मेन फोकस रखा गया है वो एसएससी सीजीएल के एग्जाम पे रहेगा इसका। तो अगर आप एसएससी सीजीएल एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप अभी से इस ई बुक को बाय कर लें, क्योंकि आपके एग्जाम में ज्यादा टाइम नहीं रहा है। 1 से 13 दिसंबर के बीच में आपका एसएससी सीजीएल का एग्जाम होने जा रहा है और उसके लिए आपको तैयारी अभी से ही स्टार्ट करनी होगी। 79 रुपीज में है। 2600 प्लस करंट अफेयर के क्वेश्चंस आपको इसमें प्रोवाइड कराए गए हैं। हर मंथ का सेपरेट करंट अफेयर रहेगा, जनवरी का अलग, फेब का अलग, ऐसे ही अक्टूबर तक का आपको हर मंथ का सेपरेट करंट अफेयर आपको मिल जाएगा। ये ई बुक जो है ये बाइलिंगुअल लैंग्वेज में आपको प्रोवाइड कराई गई है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। एमसीक्यू के फॉर्मेट में आपको क्वेश्चंस इस ई बुक में प्रोवाइड कराए गए हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया गया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद अगर आपको फाइल डाउनलोड करने में कुछ इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली हमको मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है books and author related question, पुस्तक और लेखक से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है। और ये भी जो टॉपिक है आपका बुक्स एंड ऑथर का, ये भी अभी तक हर एक शिफ्ट में आपका 1 से 2 क्वेश्चन इस, इस, इस टॉपिक से भी देखने को मिले हैं। तो हमारा जो दूसरा चैनल है ना HVS Studies 2.0, जिस पे आपको सारी टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस मिलती हैं, उससे अगर आप उससे टॉपिक्स को कवर करेंगे तो आपको काफी ज्यादा मदद मिलने वाली है।
यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स और ऑथर्स की हम बात कर लेते हैं जो कि आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रह सकती हैं। तो क्रोनिकल्स ऑफ चेंजिंग चैंपियन ये स्मृति ईरानी की एक बुक रहेगी। Overdraft saving the Indian saver Urjit Patel की बुक रहेगी। लीगेसी ऑफ लर्निंग सविता छाबरा की एक बुक रहेगी। The India way the India way strategies for an uncertain world S Jaishankar की रहेगी, जो कि एक्सटर्नल मिनिस्टर हैं इंडिया के, काफी ज्यादा चर्चा में चल रहे हैं, इसलिए हो सकता है एग्जाम में पूछ लिए जाए। फिर आपका invincible a tribute to Manohar Parrikar, Manoj Parrikar, ये आपका आंसर हो जाएगा तरुण विजय। यहाँ पर मनोहर पारिकर ही होगा, मनोज गलत डल गया है। माय लाइफ माय मिशन जो है ये ऑटोबायोग्राफी है बाबा रामदेव की। Lal Bahadur Shastri politics and beyond ये संदीप शास्त्री की एक बुक रहेगी। Savarkar echoes from a forgotten past ये विक्रम संपत के द्वारा इस बुक को लिखा गया है। Wuhan diary dispatch from a quarantined city Fang Fang के द्वारा इस बुक को लिखा गया है। Shuttling to the top the story of PV Sindhu ये वी कृष्ण स्वामी की एक बुक रहेगी। माय एनकाउंटर्स इन पार्लियामेंट ये बालचंद्र मुंगेकर की एक बुक रहेगी। तो सभी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, एग्जाम में आपसे पूछी जा सकती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following was the founder of the slave dynasty? निम्नलिखित में से कौन गुलाम वंश का संस्थापक है? स्लेव डायनेस्टी को ममलुक डायनेस्टी के नाम से भी जाना जाता है और ये जो डायनेस्टी रहेगी आपकी कुतुबुद्दीन ऐबक, ये भी एक स्लेव ही थे, इनको स्लेव डायनेस्टी जो है कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा ही स्टार्ट करी गई थी। और अगर यहाँ पे बात करी जाए हमारी डायनेस्टी डायनेस्टीज की या फिर जो हमारी एम्पायर्स थे उनकी बात करी जाए तो आपको जरूर ध्यान रखना है फाउंडर्स की यहाँ पे हम बात करेंगे। जैनिज्म को फाउंड किया गया था ऋषभ देव के द्वारा, क्रिश्चियनिटी को जीसस क्राइस्ट ने फाउंड किया था, बुद्धिज्म को गौतम बुद्ध के द्वारा फाउंड किया गया था। फिर आपका मौर्यन एम्पायर आता है, इसको चंद्रगुप्त मौर्य ने फाउंड किया था। शुंग डायनेस्टी को एम्पायर को पुष्यमित्र शुंग ने फाउंड किया था। गुप्ता एम्पायर को श्री गुप्त के द्वारा फाउंड किया गया। पल्लवा एम्पायर को सिम्हा विष्णु ने फाउंड किया था। चोला एम्पायर को विजयला ने फाउंड किया। पाल एम्पायर को गोपाल के द्वारा फाउंड किया गया। नंद एम्पायर को महापद्मानंद के द्वारा फाउंड किया गया था। सतवाहन एम्पायर को सिमुका सतवाहन ने फाउंड किया। गुलाम एम्पायर जो हमारा क्वेश्चन था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इसको फाउंड किया गया। सैयद एम्पायर को सैयद खिजर खान इनके द्वारा इस एम्पायर को फाउंड किया गया था। ये कुछ इंपॉर्टेंट फाउंडर्स रहेंगे, इसकी सेपरेट वीडियो भी आपको मिल जाएगी। जो फाउंडर्स हैं इसके क्वेश्चंस भी काफी ज्यादा एग्जाम्स में आपके देखे जा रहे हैं। Which among the following is a festival of Nagaland state? निम्नलिखित में से कौन सा नागालैंड राज्य का एक त्योहार है? तो आपका इस क्वेश्चन में अगर आपको ऑप्शन था हॉर्नबिल, तो हॉर्नबिल आपका काफी फेमस एक फेस्टिवल है नागालैंड स्टेट का। स्टूडेंट के द्वारा कहा गया है कि नागालैंड का फेस्टिवल नहीं पूछा गया। एक स्टूडेंट ने कहा हमसे झारखंड का जो ट्राइबल फेस्टिवल है वो आपसे पूछा गया है। तो झारखंड का ट्राइबल फेस्टिवल्स कंफर्म नहीं है कौन सा पूछा गया है। कुछ ट्राइबल फेस्टिवल्स इंपॉर्टेंट की बात करेंगे। सरहुल जिसमें आता है, करम आता है, जावा आता है, तुशु आता है, भक्त प्रभा आता है और बंदाना आता है। ये सब एक इंपॉर्टेंट ट्राइबल फेस्टिवल्स हैं झारखंड स्टेट के। इसमें सरहुल जो है काफी फेमस रहता है, हो सकता है आपसे यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया हो। फिर एक अम्बुबसी फेस्टिवल का भी बताया गया है कि आसाम में जो होता है वो भी आपसे एग्जाम में पूछा गया है। फेस्टिवल से रिलेटेड भी तीन से चार क्वेश्चन आज की शिफ्ट में आपसे पूछे गए हैं, तो आप इस टॉपिक को भी अच्छी तरीके से जरूर तैयार कर लें। अब कुछ फेस्टिवल्स की यहाँ पे बात करेंगे। जो मजूला, जो मजूली फेस्टिवल है वो आपका आसाम में सेलिब्रेट किया जाता है। मोधेरा डांस फेस्टिवल आपका गुजरात स्टेट का रहेगा। सरहुल, दंसी और बंदना ये तीन डांस फॉर्म्स हैं आपके झारखंड स्टेट के। सनबर्न फेस्टिवल गोवा स्टेट का रहेगा। बिहुला और राजगीर डांस फेस्टिवल ये दोनों आपके कहाँ के रहेंगे? बिहार स्टेट के। फिर खजुराहो फेस्टिवल आपका मध्य प्रदेश से रहेगा और मथऊ नारंग और गैमिस फेस्टिवल जम्मू कश्मीर के फेस्टिवल्स हो जाते हैं। फिर आपका कोणार्क से आप ध्यान रखते हैं, कोणार्क सन फेस्टिवल होता है, कोणार्क सन टेम्पल होता है, तो कोणार्क फेस्टिवल और इंटरनेशनल सैंड आर्ट फेस्टिवल ये आपके हो जाएंगे दोनों उड़ीसा स्टेट से। फिर आपका गुड़ी पड़वा आता है, ये आपका कर्नाटका का रहेगा, और बूंदी उत्सव, बूंदी उत्सव और डेजर्ट फेस्टिवल ये दोनों आपके राजस्थान स्टेट के एक फेस्टिवल्स, इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हो जाते हैं। Fundamental duties comes under which article of Indian constitution? तो हमने आपको पीछे ही बताया कि आर्टिकल से आपके कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। फंडामेंटल ड्यूटीज से क्वेश्चन पूछा गया है, फंडामेंटल राइट से क्वेश्चन पूछा गया है, पीछे भी काफी सारी शिफ्ट्स में आपके पूछे गए हैं। तो मौलिक कर्तव्य भारत संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आते हैं? तो आपका आंसर था आर्टिकल 51 ए। सेम क्वेश्चन कल की शिफ्ट में आपसे पूछा गया था, सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है। नेशनल फ्लैग जो होती है उसकी प्रोटेक्शन कौन से आर्टिकल में आती है? 51 ए में ही आती है। तो उसी तरीके से अब आपसे उसी तरीके से घुमा के आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अगर आपसे बोरो का पूछा जाए तो यूनाइटेड यूएसएसआर रशिया जिसको अब जाना जाता है, इनके द्वारा इन, इनके कॉन्स्टिट्यूशन से हमने बोरो किया है फंडामेंटल ड्यूटीज को हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। अमेंडमेंट से रिलेटेड भी आज की शिफ्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। अमेंडमेंट हमको कंफर्म नहीं हो पाया क्या क्वेश्चन पूछा गया है, कुछ अमेंडमेंट्स की यहाँ पे बात करते हैं। इसलिए एससी एसटी कमीशन जो है इसको sixty first, sixty fifth amendment act 1990 के थ्रू ऐड किया गया था। वोटिंग एज को 21 साल से घटा के 18 साल कर दिया गया sixty first amendment act of 1989 की थ्रू। डिलीट कर दिया राइट टू प्रॉपर्टी को फंडामेंटल राइट से forty fourth amendment act of 1978। Already exam में आपका अभी तक क्वेश्चन पूछा जा चुका है। दिल्ली को नेशनल कैपिटल टेरिटरी का दर्जा मिला था sixty ninth amendment act of 1991 के थ्रू। पंचायती राज सिस्टम को रिकॉग्निशन मिला था seventy third amendment act of 1992 से। कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन मिला था म्युनिसिपैलिटीज को seventy fourth amendment act of 1992 से। तीन वर्ड सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी को ऐड किया गया था प्रेम्बल में forty second amendment act of 1976 के थ्रू। तो ये सभी क्वेश्चंस आपको ध्यान रखने हैं, एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं। अमेंडमेंट की सेपरेट वीडियो भी है चैनल पे, आप उसको भी देख सकते हैं। Article 21 of the Indian constitution is related to, तो ये तीसरा क्वेश्चन हो गया आपका आर्टिकल से रिलेटेड, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 संबंधित है, तो आपका आंसर हो जाएगा protection of life and personal liberty. और ये एक ऐसा आर्टिकल रहता है जो कि इमरजेंसी के टाइम पे भी सस्पेंड नहीं होता, क्योंकि हमारी जो लाइफ है और जो पर्सनल लिबर्टी है उसकी प्रोटेक्शन देना ये इमरजेंसी के टाइम पे भी जरूरी है।
यहाँ पे कुछ आर्टिकल्स की बात कर लेंगे हम। Protection of life and personal liberty हमारा क्वेश्चन है जो कि आर्टिकल 21 में बताया गया है। विलेज पंचायत जो है उसका ऑर्गेनाइजेशन का आर्टिकल 40 में आता है। यूनिफॉर्म सिविल कोड आर्टिकल 44 में आता है। Promotion promoting promotion of international peace and security आता है आपका आर्टिकल 51 में। इंपीचमेंट का जो प्रोसेस है प्रेसिडेंट का वो आर्टिकल 61 में आता है। Attorney general of India article 76 में आते हैं। जॉइंट सिटिंग जो होती है दोनों हाउसेस की, लोअर हाउस और अपर हाउस की, वो आर्टिकल 108 में बताई गई है। डेफिनेशन क्या है मनी बिल की, वो आपकी आर्टिकल 110 में आती है। इस्टेब्लिशमेंट जो है सुप्रीम कोर्ट का और जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो आर्टिकल 124 में बताया गया है। Supreme court to be a court of record ये आता है आपका आर्टिकल 129 में। Comptroller and auditor general of India article 148 में बताए गए हैं। The test of my life is the autobiography of, मेरे जीवन की परीक्षा है कि आत्मकथा है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा युवराज सिंह। युवराज सिंह जो है उनकी आत्मकथा रहेगी, ऑटोबायोग्राफी रहेगी the test of my life. ये जो टॉपिक रहता है एसएससी का फेवरेट टॉपिक है। तीन टॉपिक्स एसएससी के काफी ज्यादा फेवरेट टॉपिक रहते हैं जो कि हमने 2022 में ऑब्जर्व किए हैं। एक तो आपका ऑटोबायोग्राफी, बुक्स एंड ऑथर, ये एक ही टॉपिक होता है आपका। उसके अलावा फिर आपका आता है जो पर्सनैलिटीज हैं, जो म्यूजिशियंस हैं रिलेटेड टू म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा है आपका। और एक डांस फॉर्म्स, डांस फॉर्म्स और जो डांसर्स हैं, ये तीन टॉपिक्स ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि फेवरेट टॉपिक्स हैं एसएससी के। तो आपको इनको अगर आप अच्छी तरीके से तैयार करेंगे तो हर शिफ्ट में आपके 4 से 5 क्वेश्चन जरूर कवर हो जाएंगे। अब यहाँ पे ऑटोबायोग्राफी की बात करी गई है तो the test of my life ये एक ऑटोबायोग्राफी है युवराज सिंह की। एन ऑटोबायोग्राफी ऑटोबायोग्राफी है जवाहरलाल नेहरू की। विंग्स ऑफ फायर रहेगी एपीजे अब्दुल कलाम की। एस अगेंस्ट ऑड रहेगी सानिया मिर्जा की। प्लेइंग इट माई वे रहेगी सचिन तेंदुलकर की। A shot at history Abhinav Bindra की रहेगी। The race of my life Milkha Singh की ऑटोबायोग्राफी है। सिक्स मशीन क्रिस गेल की ऑटोबायोग्राफी है। कॉन्ट्रोवर्शियली योर्स शोएब अख्तर की ऑटोबायोग्राफी है। 281 एंड बियॉन्ड वीवीएस लक्ष्मण की ऑटोबायोग्राफी है। अनफिनिश्ड अ मेमोर प्रियंका चोपड़ा जो कि इंडियन एक्ट्रेस है इनकी ऑटोबायोग्राफी रहेगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, playing it my way is the autobiography of, तो प्लेइंग इट माई वे जो है ये किसकी आत्मकथा है? आप ये सोच रहे होंगे हमने गलती से क्वेश्चन डाल दिया, लेकिन दोनों ऑटोबायोग्राफी के क्वेश्चन आज की शिफ्ट में आपसे पूछे गए हैं। आपसे युवराज सिंह की ऑटोबायोग्राफी भी पूछी गई है और सचिन तेंदुलकर की जो कि ऑटोबायोग्राफी है प्लेइंग इट माई वे, ये दोनों ही ऑटोबायोग्राफीज आज की शिफ्ट में आपकी बनी है। फिर आपका डैम से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया है, बांध जो होते हैं उनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन कंफर्म नहीं हो पाया और पीछे की शिफ्ट में भी आपसे क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है डैम से रिलेटेड। डैम और उनकी रिवर, उनकी बात करेंगे तो उकई डैम जो है गुजरात में है, ताप्ती रिवर के अराउंड सिचुएटेड है। यहाँ पे आपसे स्टेट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, हम रिवर्स की भी बात करते हैं।
फिर आपका भाखड़ा नांगल डैम हिमाचल प्रदेश में सतलुज रिवर के अराउंड रहेगा। बगलीहर डैम आपका जम्मू कश्मीर में है, चिनाब रिवर के अराउंड है। हरंगी डैम कर्नाटका में हरंगी रिवर के अराउंड है। श्रीशैलम डैम तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बॉर्डर पे है, कृष्णा रिवर के अराउंड सिचुएटेड है। उरी डैम है जम्मू कश्मीर में, झेलम रिवर के अराउंड ये सिचुएटेड रहेगा। मैथुन डैम झारखंड में मैथुन रिवर के अराउंड है। इदुकी डैम है आपका केरला में पेरियर रिवर के अराउंड सिचुएटेड है। अलमती डैम कर्नाटका में कृष्णा रिवर के अराउंड है। राजघाट डैम आपका मध्य प्रदेश में बेटवा रिवर के अराउंड है। कोयना डैम महाराष्ट्र में है, कोयना रिवर के अराउंड है। जयकवदी डैम महाराष्ट्र में है, गोदावरी रिवर के अराउंड ये सिचुएटेड रहेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डैम्स हैं, डैम्स की सेपरेट वीडियो भी आप चैनल पे देख सकते हैं। Kalbelia is a dance from which state of India? तो कलबेलिया जो डांस फॉर्म है ये किस राज्य का नृत्य है, ये आपसे पूछा गया। आपका आंसर था इस क्वेश्चन का राजस्थान। राजस्थान स्टेट का डांस फॉर्म है कलबेलिया डांस। और डांस फॉर्म्स जो है उससे रिलेटेड दो से तीन क्वेश्चन आज की शिफ्ट में आपसे पूछे गए हैं। ये टॉपिक भी एक ऐसा टॉपिक है जिससे ज्यादातर हर शिफ्ट में आपके क्वेश्चन बन रहे हैं। तो डांस फॉर्म्स की बात करेंगे, लुद्दी डांस पंजाब से रहेगा, अंकिया नट रहेगा आसाम से, लेजिम डांस फॉर्म है महाराष्ट्र स्टेट से, जाता जतिन रहेगा बिहार स्टेट से, रॉफ हो जाएगा जम्मू कश्मीर से, भरतनाट्यम हो जाएगा तमिलनाडु स्टेट से, गिद्दा हो जाएगा पंजाब से, डोमकच हो जाएगा झारखंड से, कुचिपुड़ी हो जाएगा आंध्र प्रदेश से, मोहिनीअट्टम है आपका केरला से, सत्रिया है आपका आसाम से, भवई डांस है आपका राजस्थान और गुजरात का, यक्षगाना जो है ये आपका एक डांस फॉर्म हो जाएगा कर्नाटका स्टेट का। What is the chemical formula of nitrous oxide? Nitrous oxide का रासायनिक सूत्र क्या है? तो आपका आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का N2O। और जो नाइट्रस ऑक्साइड होता है इसका जो नेम होता है वो होता है लाफिंग गैस। लाफिंग गैस को ही नाइट्रस ऑक्साइड के नाम से भी जाना जाता है। जो पीछे आपका कल का एग्जाम हुआ था उसमें भी आपका केमिकल फॉर्मूला से रिलेटेड क्वेश्चन बना था। कुछ केमिकल फॉर्मूलाज की बात करेंगे। बेकिंग सोडा को NaHCO3 इसका फॉर्मूला होता है, इसको सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोला जाता है। ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला होता है CaOCl2, इसको कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी बोलते हैं। ब्लू विट्रॉल का होता है CuSO4, इसको कॉपर सल्फेट भी बोला जाता है। क्लोरोफॉर्म का होता है CHCl3, जिसको ट्राइक्लोरोमिथेन भी बोला जाता है। ड्राई आइस का होता है CO2, जिसको हम सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड भी बोलते हैं। एप्सम सॉल्ट जो होता है इसको, इसका फॉर्मूला होता है MgSO4.7H2O, जिसको कि हम मैग्नीशियम सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट भी बोलते हैं। जिप्सम जो होता है इसको CaSO4.2H2O इसका फॉर्मूला होता है, जिसको हम कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट भी हाइड्रेट भी बोलते हैं। लाफिंग गैस जो हमारा क्वेश्चन था N2 इसका फॉर्मूला है, इसको नाइट्रस ऑक्साइड भी बोला जाता है। लाइमस्टोन और जो चौक होती है इसको CaCO3 या फिर इसको कैल्शियम कार्बोनेट के नाम से भी जाना जाता है। ये सब आपको ध्यान रखने एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। करंट अफेयर जो है 2022 का जो हमारी ई बुक है उससे आपको पाँच से छह क्वेश्चन मिल जाएंगे। उसमें सेवेंटी नाइन रुपीज में सिर्फ आपको प्रोवाइड कराई जा रही है। हर शिफ्ट में पाँच से छः, छः से सात, चार से पाँच क्वेश्चन आपके बन रहे हैं करंट अफेयर से। तो अगर आपको करंट अफेयर कवर करना है आप हमारी ई बुक को बाय करें, उसमें सारे क्वेश्चन मिलेंगे, उससे ही आपको सारे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे।
River origin related question, river origin से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपकी आज की शिफ्ट में पूछा गया है। क्वेश्चन हमको कंफर्म नहीं हो पाया। रिवर ओरिजिन की बात कर लेते हैं। गंगा रिवर जो है गंगोत्री ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती है। यमुना रिवर यमुनोत्री ग्लेशियर उत्तराखंड से होती है। चंबल रिवर होती है आपकी जनापाव हिल्स विंध्या रेंजेस से। सन रिवर जो है ये आपकी अमरकंटक मध्य प्रदेश से होती है। गोदावरी रिवर आपका त्र्यंबकेश्वर महाराष्ट्र से होती है। ताप्ती रिवर मुल्तई सत, सतपुरा रेंजेस से होती है। माही रिवर आपकी मिंडा मध्य प्रदेश से। दामोदर रिवर पलामऊ हिल से और सतलुज रिवर आपका रक्षताल लेक से होती है। नर्मदा रिवर अमरकंटक से होती है। इंडस रिवर मानसरोवर लेक के करीब से आपकी रिवर ओरिजिनेट होती है। ये कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं। रिवर से रिलेटेड क्वेश्चंस भी काफी ज्यादा देखने को मिल रहे हैं आपके एग्जाम्स में, तो इस टॉपिक को भी आप अच्छी तरीके से जरूर तैयार कर लें। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। इतने क्वेश्चन आज की शिफ्ट से रिलेटेड हमको मिल पाए हैं। इनके अलावा बाकी अगर क्वेश्चंस आपको ध्यान हो तो आप कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर टाइप कर दें, जिससे कि बाकी स्टूडेंट्स को मदद मिल सके उनके एग्जाम्स के लिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ई बुक्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके हमारी ई बुक्स को बाय कर सकते हैं। हमारी ई बुक्स से आपको डायरेक्ट एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तो एक बार आप जरूर ई बुक्स को बाय करें, आपको 100% एग्जाम में मदद मिलेगी। जल्दी आपको एसएससी सीजीएल की जो सेपरेट ई बुक रहेगी वो आपको प्रोवाइड कराई जाएगी, जिससे आपको डायरेक्ट एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। धन्यवाद दोस्तों।